दोस्तों, हमारे खान पान में नमक का विशेष महत्व है। ये नमक न सिर्फ आपके खाने के स्वाद को बढ़ाता है, बल्कि नमक न होने के कारण लजीज से लजीज नमकीन व्यंजन बेस्वाद लगता है। लेकिन क्या दोस्तों आपको पता है, खाने वाले नमक के उपाय से आप जल्द ही धनवान बन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस नमक से धन आपके पास भी लोहे के पास चुंबक की तरह खिंचा चला आएगा। दोस्तों, ये नमक जो हर घर में आसानी से मिल जाता है। चलिए जानते हैं इसके पीछे की सच्चाई। दोस्तों, जब से नमक की खोज हुई है तभी से ये माना जाता रहा है कि इसमें नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने की अद्भुत शक्ति है। वास्तुशास्त्र के अनुसार नमक घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बहुत तेजी से करता है। कहा जाता है कि जहां पर नमक नहीं तो वहां पर भूत प्रेत वास करते हैं और ऐसे घरों में सुख समृद्धि भी नहीं आती। दोस्तों, अब बताते हैं नमक का वो चमत्कारी उपाय जिससे व्यक्ति जल्द ही धनवान हो सकता है और उसकी किस्मत रातों रात बदल जाती है। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार नमक में एक अलग तरह का आकर्षण होता है और इसी वजह से नमक का प्रयोग कई मंत्र और तंत्र तथा टोने टोटके में भी किया जाता है। कुछ लोग तो वशीकरण के लिए भी नमक का इस्तेमाल करते हैं। तंत्र विद्या के अनुसार अगर नमक को सही तंत्र मंत्र के साथ प्रयोग किया जाए तो आपके सभी कार्य सफल हो सकते हैं। दोस्तों, पहला उपाय नमक और कांच, ये दोनों ही राहु के कारक हैं। इसलिए यदि आप नमक को कांच की प्याली में भरकर शौचालय एवं स्नानाघर में रखेंगे तो वहां से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होगा। साथ ही वहां मौजूद सूक्ष्म कीटाणु भी नष्ट हो जाएंगे। आपको बता दें कि शौचालय में सबसे अधिक नकारात्मक ऊर्जा होती है, जिसे यह उपाय दूर कर देगा। दोस्तों, दूसरा उपाय है नमक का पोंछा। वैज्ञानिक दृष्टि से भी यह उपाय बहुत कारगर है। जब भी आप घर में पोंछा लगाएं तो उसमें कुछ नमक अवश्य मिला दें। यह उपाय आप हफ्ते में कम से कम एक या दो बार अवश्य करें। यह नमक का पोंछा घर को सकारात्मक ऊर्जा से भर देगा और सकारात्मक ऊर्जा मां लक्ष्मी को घर में प्रवेश करने के लिए आकर्षित करती है, जिससे शीघ्र ही आपको धन की प्राप्ति होगी। दोस्तों, तीसरा उपाय भी बेहद सरल और प्रभावशाली है। नमक को कांच की प्याली में भरकर और उसके अंदर चार पांच लौंग डालकर घर में रख दें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं और घर में धन की बरकत हमेशा बनी रहती है। दोस्तों, बात करें चौथे उपाय की, तो नमक वाले पानी से स्नान करने या फिर हाथ पैर धोने से ही बहुत अधिक लाभ होता है। इससे आपका शरीर फ्रेश होता है और अंदर पॉजिटिव एनर्जी आती है। साथ ही नमक वाले पानी से स्नान करने से नींद बहुत अच्छी आती है और बीमारी भी छू नहीं सकती। दोस्तों, पांचवा उपाय सबसे ज्यादा लाभकारी है। हर शनिवार को थोड़ा नमक, 200 ग्राम काली दाल, 500 ग्राम चावल और लाल सूखी मिर्च, इन सभी चीजों को दान करने पर व्यक्ति का भाग्य प्रबल होता है। उसे दौलत शोहरत आसानी से प्राप्त होती है। शनि की कुदृष्टि भी समाप्त हो जाती है।
ऐसे में धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे बहुत प्रसन्न होती हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इन उपायों को अवश्य करिए। साथ ही हमारी वीडियो को लाइक, शेयर एवं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।